वार्ड संख्या 25 में बाइक का हॉर्न बजाने की बात को लेकर हुए हमला मामले में कोर्ट ने चार आरोपियों को सुनाई पाँच पाँच साल कारावास की सजा। Churu शहर के वार्ड संख्या 25 में साल 2020 में बाइक का हॉर्न बजाने की बात को लेकर जानलेवा हमला मामले में एडीजे कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। कोर्ट ने मामले में आरोपी मोहम्मद अली, मोहम्मद सलीम, सोहेल और आबिद को दोषी मानते हुए पाँच साल के कठोर कारावास तथा एक लाख बत्तीस हजार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया है। एडीजे कोर्ट ने मामले में पंद्रह गवाहों के बयान और साक्ष्यों के आधार पर अपना फैसला सुनाया। एडवोकेट राजेंद्र राजपुरोहित ने बताया कि 15 नवंबर 2020 को वार्ड संख्या 25 की मरेम ने पर्चा बयान पर कोतवाली थाने में मुकदमा दर्ज करवाया था। मरेम का दोहिता हैदर और जवाई इमरान बाइक से घर आ रहे थे। यहाँ कुछ लड़के मोहल्ले में क्रिकेट खेल रहे थे। जब इमरान ने बाइक का हॉर्न बजाया तो मोहम्मद अली, सलीम, सोहेल, आबिद आदि ने इन्हें घेर लिया और झगड़ा करने लगे। विवाद इतना बढ़ा कि आरोपियों ने इमरान और हैदर पर चाकू, लाठी, सरियों से हमला कर दिया। मरेम और जाहिद ने बीच बचाव किया तो उनके साथ भी मारपीट की गई। हमले में इमरान, हैदर, मरेम और जाहिद घायल हो गए। पुलिस ने मरेम के पर्चा बयान पर आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। इसी मामले में एडीजे कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए चारों को दोषी माना और उन्हें कारावास की सजा सुनाई।
नवंबर 2020 में वह मोहल्ला व्यापारियन में एक मोटरसाइकिल सवार मोहम्मद इमरान, उसकी मोटरसाइकिल का हॉर्न बजाने की बात को लेकर वारदात हुई थी, जिसमें चार जनों ने मोहम्मद इमरान पर जानलेवा हमला किया। इसमें एफआईआर हुई और अदालत वाला में चालान हुआ। चालान के बाद अदालत वाला द्वारा पंद्रह गवाहान के बयान और मुकम्मल मजीद बहस के आज आरोपियों को सज़ा सुनाई गई है, जिसमें उन्हें पाँच साल के कठोर कारावास व अर्थदंड से दंडित किया गया है। आरोपियों में मोहम्मद अली, मोहम्मद सलीम, आबिद और मोहम्मद सोहेल है।